सुपर क्रेक्टर साइज के बीट्स आपको दिखाने वाले देख सकते हैं दोस्तों यह जितने भी सामने बीट्स दिख रहे हैं बहुती सुंदर कलर है नैचुरल कलर इसके उपर अभी कोई तरह का कैमिकल या कोई भी तरह का ऑईल वगरा यूज नहीं किया है ओम नवश्री सबकी बिषण के पहूंत. azim update स्वाइब करता है समय समय और स्विडियो बनाते हैं ostки आज निलिके लेकर है पंच मुल्य की साइज के इनदर बहुती अ Pas den कलेक्ष एक्स्ट्रीमीरियर ऐसाइज जिसको बहुती आब हमने कुछ 180 से दोस्तों के बीच में कुछ quantity select की है नेपाल से यह साल का फसल यह बहुत ही बैतरीन दाने हैं आप लोगों को definitely पसंद आएंगे अगर आप रुद्राक्ष लवर है तो आज की वीडियो में आपको दाने देखके आनंद आ जाएगा मज़ा जाएगा दोस्तों क्योंक सब्सक्राइब काफी रेर बोल सकते या इंपॉसिबल बोल सकते हैं यह बहुत सारे दानों में से सलेक्ट लाखो बीट्स में से सलेक्ट करके जो प्रीमियम जो एक्स्ट्रीम्ली लेर साइज है वो सलेक्ट करके आप लोगों तक हम लेकर आएं आज की वीडियो में continue बने रहे हैं हम दिखाने वाले हैं extremely 5 मुखि रुद्राश। सुपर सुपर क्लेक्टर साइज सामने बिट दिख रहे हैं बहुती सुंदर इसके ऊपर अभी कोई तरह का chemical या कोई बीचतर आए का ओईल वगटर यूज़ नी किया है बहुत सारे लोग चेमिकल वगटर लगा दिते हैं हम नॉर्मलि कोई भी बिचो रुद्राक्ष उसके ऑपर और उपलाई करते हैं। और या सेंडरबूड और या गाय का घी बोल सकते हैं, वह उज़ा कर सकते हैं। कोई भी रुद्रावश के ओपर ऑईल या घी करने के लिए यहां तो आप cotton होता है, cotton से इसके ओपर इस तरह से अपलाई कर सकते हैं यह फ्रेश टूथ भरस लेके आप ओयल से शयक्त कर सकते यह दो तरीके होते प्रुद्राज कि गर सकते जिससे रुदराज की क्यार कर सकते है और रुद्राक्ष की जो कॉलिटी है वो भी मेंटेन रहती है उसके उपर कोई तरह का क्रैक नहीं आता है कीड़ा वगेरा नहीं लगता है तो रुद्राक्ष की उमार आप काफी लॉंग रख सकते हैं क्योंकि जो एनर्जी है वो तो आपको मिल नहीं है लेकिन एक तरह से स्प्रीमली राराज अगर मैं वेट कहूं को की करीवन करीव कहरें तो इसका काफी अच्छा साइस बोल सकते है मं कहों। mm caliber scale के अंदर भी मैं आपके दिखा सकता हूं दोस्तो 26-27 mm यह भी काफी रेर साइज है यह 27 mm के आसपास का बीड है आप देख सकते हैं काफी अच्छा दाना है और इसी तरह से अगर मैं दूसरे भी दाने दिखा हूं जैसे आपको कोई भी एक दाना सेलेक करके बताता हूं ज दोस्तों क्यूंकि नॉर्मली जो 6-7 ग्राम है वो सुपर क्लेक्टर साइज के वेट होते हैं यह जो दाने आज आपको दिखा रहे हैं दोस्तों इन में बहुत ही बढ़िया साइज बहुत ही बढ़िया शेप है ओ माइग थर्टी में का पांच मुखी रुद्राक्ष बहुत कर सकते हैं और बहुत ही बैतरीन साइज अगर इसका मैं वेट कहूं दोस्तों वेट इसका भी 8.56 ग्राम वेट है बहुत ही बैतरीन इसका वेट जितने भी दाने हैं एवरेजन 2829 mm के आसपास के दाने हैं साइज भी बहुत बढ़िया है और वेट भी बहुत दोस्तों आपके लिए बहुत ही साइज समय है आप देख सकते हैं 29.08 mm इसका mm साइज और इसका वेट सारे ही तक्रीवन तक्रीवन आट ग्राम प्लस के आसपास बैट रहे हैं और काफी दाने में काउंट करके ओ माइग दाना का शेप छोटा है लेकिन वजन देखिए दोस अगर वेट करूं नौ पॉइंट 35 ग्राम के आसपास तो काफी रेर साइज कह सकते हैं और दूसरे में कुछ दाने आपको सेलेक करके बताता हूं यह 8 ग्राम के आसपास है और बहुत सारे दाने हैं आट 22 यह 8 ग्राम मलब अबरेजन अबरेजन सारे ही मुझे लगता है 8 ग्राम इस दाने के बैट रहे हैं 9 ग्राम प्लस का और दूसरा दाना मिला है तो काफी अच्छे दाने हैं इस वार के अगर आप एक अच्छा पंच मुकी लेना चाहते हैं तो बहुत ही सई समय है दोस्तों आपके लिए 7.28 ग्राम यह दाना प्रसाधे साथ ग्राम इसी ल पर आप कमेंट करें यहां पिर हमारा जो वाटसेप नमबर है 8308306969 इस पर तुलंद संपर करें और एक अच्छा दाना कर सकते हैं अगर आप रखते हैं रुद्राक्ष वैर करने का रुद्राक्ष धारन करने का या वाटर थेरेपी में आप यूज़ करना चाहते हैं ए इस तरह सब हैं अगर आपको प्रियोग करना चाहते हैं तो इस तरह के दाने डेफिनिट्ली आप प्रियोग करने का बहुत ही सब्सक्राइब है बीना चुक्छ करना नहीं है सिंपल ही आपको हमारा जो वाट्सएप नमबर इस पर टैक्स मेसेज्ज या वाट्सएप मेसेज करना है 8308306969 इस नमबर पर संपर करके आप डेफिनेट्ली यह जितने भी बीट से इसमें जो बैस बीट्स आप पर्चेस करना चाहते हैं आप फोटो वीडियो मंगवा क सब्सक्राइब के साथ तब तक के लिए ओम नमश्रीवाइब जैश्री रगनाजीरेच साहब